Hello friends, welcome to our channel GeeTanshi. आज मैं Voltas AC Remote के बारे में और उसके फंक्शनैलिटीज़ और सेटिंग्स के बारे में बताना चाहता हूँ। ये रिमोट थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेटेड है।
चलो हम शुरू करते हैं ये Voltas एसी का कंप्लीट इंफॉर्मेशन, ऑपरेशंस और फंक्शनैलिटीज़। तो यहाँ पे सबसे पहला है ऑन ऑफ बटन। तो ऑन करने से पहले कुछ भी फंक्शनैलिटीज़ नहीं चलेगा, लेकिन एक फंक्शनैलिटी चलेगा, वो जो है TIMER ON TIMER OFF. देखिए यहाँ पे 8:59 का जो करंट टाइम चल रहा है तो ये चेंज हो जाएगा। ये देख 9:13 का जो TIMER ON वाला फंक्शनैलिटी ऑन हुआ है, अभी ऑफ हुआ है। ये TIMER OFF भी चलेगा। सो, सिर्फ ये दो क्यों बोलता हूँ, ये ऑफ के बाद भी हम लोग टाइमर की वजह से एसी को ऑन कर सकते हैं। चलो अभी ऑन करके देखते हैं इसमें कितने सारे ऑप्शंस है और उसका क्या-क्या फंक्शनैलिटीज़ हो जाएगा। तो पहला मैंने ऑन किया, ऑन करने के बाद आप देख सकते हैं इस टाइप का स्क्रीन आपको दिखेगा। इसमें 5 मोड रहते हैं टोटल। सबसे पहला ये वाला auto mode, next cooling mode, ये वाला Dry Mode, ये वाला Fan Mode और ये Heating Mode. इसके अलावा और एक मोड भी है, ये SLEEP Mode. नीचे दिख रहा है ना आपको, ये SLEEP Mode है। तो एक एक फंक्शनैलिटी हम लोग यहाँ से चालू करते हैं। चलो देखते हैं। सबसे पहला Auto mode. ये Auto mode में सिर्फ फैन वाला ऑप्शन चलेगा, कुछ भी ऑप्शन नहीं चलेगा। ये ब्लो, TURBO कुछ भी ऑप्शन नहीं चलेगा, सिर्फ फैन हम लोग ऑपरेट कर सकते हैं। इसमें 4 ऑप्शन है। सबसे पहला ऑटो, लो, मीडियम और हाई। इसमें टेम्परेचर भी हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है Cooling Mode. ये कूलिंग एसी के लिए चाहिए। Cooling Mode यहाँ पे आपको सिंबल दिख रहा है ना, ये वाला Cooling Mode का सिंबल है। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सबसे पहला TURBO. TURBO जो है इंस्टेंट कूलिंग और फास्ट कूलिंग के लिए ये ऑप्शन यूज कर सकते हैं। ये TURBO हाई स्पीड फैन वाला चलेगा। अगर TURBO ऑन रहता है ये फैन का काम नहीं चलेगा, फैन काम नहीं करेगा। क्यों बोलते हो, ये ऑलरेडी टॉप पोजीशन में हाई लेवल पे चलता है। अभी फैन दबाते हैं तो TURBO ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। उसके बाद हम लोग ये वाला ऑप्शन देख सकते हैं कि ब्लो वाला ऑप्शन। अगर ब्लो दबाते हैं तो घर के अंदर का ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर जो है वो सब कुछ हटा देगा और घर को अच्छी कांस्टेंट टेम्परेचर में रखेगा। तो ये Cooling Mode सबसे बेहतरीन है, हम लोग इसको टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। चलो नेक्स्ट ऑप्शन है Dry Mode. ये Dry Mode पे भी एसी चलेगा, लेकिन ये समर सीज़न के नाइट टाइम पे और रेनी सीज़न में हमको काम पे आएगा। यहाँ पे TURBO का ऑप्शन नहीं चलेगा, सिर्फ ब्लो का ऑप्शन काम करेगा। ये ब्लो के वजह से बारिश के सीज़न में और समर के सीज़न में रात के टाइम पे जो बहुत ठंड लगता है वो टाइम पे हम लोग सिर्फ ठंडा कम करना है और घर का मॉइस्चर या ह्यूमिडिटी निकाल देना है। तो इस, इस टाइम पे ये Dry Mode you, use कर सकते हैं। समर के सीज़न में नाइट टाइम पे जब एसी के नीचे सोते हैं तो वो टाइम पे बहुत ठंड लगता है, तो हम लोग एसी Cooling Mode पे नहीं लगा सकते, बहुत ठंड हो जाएगा। तो Dry Mode पे लगाना है और चाहे तो ब्लोअर ऑन करना है, नहीं तो ब्लोअर ऑफ करना है। यहाँ पे फैन का ऑप्शन नहीं काम करेगा, फैन का ऑप्शन चलेगा ही नहीं, लेकिन टेम्परेचर हम लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, अगर मान ले हम लोग 30 डिग्रीज रात पे लगा के सो गया, अगर 30 डिग्रीज के नीचे होते कि एसी ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। अगर उसके बाद और 10-15 मिनट के बाद 30 के ऊपर टेम्परेचर जाता है तो इमीडिएटली ऑटोमेटिकली एसी ऑन हो जाएगा। नेक्स्ट मोड जो है Fan Mode. Fan Mode में हम लोग टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये ब्लो वाला ऑप्शन और TURBO वाला ऑप्शन और SLEEP मोड, ये तीन चीज़ें काम नहीं करेगा। और लेकिन फ़ैन हम लोग ऑपरेट कर सकते हैं, ऑटो, लो, मीडियम और हाई। ये सिर्फ फ़ैन चलेगा, इस पर कुछ नहीं चलेगा। नेक्स्ट ऑप्शन है Heating Mode. ये सिर्फ हीट करने के लिए है, टेम्परेचर बहुत कम रहते हैं उस जगह पे ये काम का है। यहाँ पे भी हम लोग टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। फ़ैन ऑटो, लो, मीडियम और हाई वाला ऑप्शन भी यहाँ पे चलेगा। इधर TURBO का ऑप्शन भी चलेगा, वो TURBO हीट होने के लिए। ब्लो का ऑप्शन नहीं चलेगा यहाँ पे, ब्लो का ऑप्शन कुछ काम का नहीं है। ये रह गया पूरे पांच मोड। ये वाला Auto mode है, इस पे सिर्फ फैन काम चलेगा, फैन का चलेगा। यहाँ पे टेम्परेचर कुछ भी एडजस्ट कम ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। ये वाला जो है एसी वाला Cooling Mode है, इसमें हम लोग एसी का टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। TURBO का ऑप्शन भी चलेगा, ब्लो का ऑप्शन भी चलेगा, टाइमर, SLEEP, हर चीज़ यहाँ पे सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है Dry Mode, ये समर के सीज़न या रात के टाइम पे या बारिश का सीज़न में जो घर का ह्यूमिडिटी को निकलना है, घर के अंदर का मॉइस्चर को निकालना है, तो उस चीज़ पे ये काम को आएगा इस ब्लो वाला ऑप्शन से। ठंड भी रहेगा घर और ज़्यादा हवा भी आएगा, ऊपर से ह्यूमिडिटी वाला चीज़ नहीं रहेगा। नेक्स्ट वाला जो है fan mode. Fan fan mode operation के लिए सिर्फ हमें टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे TURBO, ब्लो और SLEEP काम नहीं करेगा। नेक्स्ट वाला जो है Heating Mode और SLEEP मोड। ठीक है, अभी एक के बाद एक ऑप्शंस पे जाएंगे हम लोग। फैन के ऑप्शन में तो आपको पता है ऑटो, लो, मीडियम और हाई वाला ऑप्शन रहेगा। और नेक्स्ट हम देखते हैं स्विंग वाला, ये वाला बटन जो है यहाँ पे आपको एक छोटा सा सिंबल आएगा, वो स्विंग का सिंबल है। तो ये फुल स्विंग हो जाएगा। इसको पांच मोड पे ऑपरेट कर सकते हैं और स्विंग में भी तीन वाला मोड्स पे हम चेंज कर सकते हैं। सबसे पहला जो है स्विंग ऑफ है, अभी ऑन है, ये पहला वन टू थ्री फोर फाइव। तो इसका मतलब है ये डायरेक्शन में आपका स्विंग रुकेगा। ठीक है, ये डायरेक्शन में आपका स्विंग स्विंग होगा, इतने ही डायरेक्शन में स्विंग होगा। तो ये वाला तीन ऑप्शन है, रुकने का पांच ऑप्शन है, ये वाला स्विंग ऑप्शन है। क्लॉक जो है यहाँ पे नाइन टेन का टाइम जो दिख रहा है आपको वो क्लॉक है, तो यहाँ पे दबा के हम टाइम को सेट कर सकते हैं। देखिए अभी नाइन इलेवन हो गया, नाइन टेन, तो ये वाला करंट टाइम हम लोगों को सेट करना है। ये चीज़ टाइम देखने के लिए नहीं, हम लोगों को ऑन टाइमर ऑफ टाइमर जो है सेट करने के लिए ये काम पे आएगा। पहले क्लॉक सेट करना है, उसके बाद ही ऑन टाइमर ऑफ टाइमर काम चलेगा। यहाँ पे दूसरा टाइम चलेगा और हम लोग घर के अंदर का टाइम देख के ऑन ऑफ टाइम सेट करते हैं, वो टाइम पे एसी ऑन नहीं होगा। सिर्फ इसी के ये क्लॉक और यहाँ पे टाइम जो है उस पे ही डिपेंड करके ये ऑन वाला ऑफ वाला टाइमर चलेगा। ठीक है, ये ब्लो वाला ऑप्शन जो है ये Heating Mode पे नहीं चलेगा, ये सिर्फ एक ही काम का है जो घर का ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर हटाने के लिए ये ब्लो वाला ऑप्शन काम करेगा। और TURBO जो है इंस्टेंट हीटिंग या इंस्टेंट कूलिंग के लिए काम पे आएगा। TURBO का ऑप्शन सिर्फ फास्ट कूलिंग और fast heating on high higher mode पे काम पे आएगा। ये वाला जो टेम्परेचर है यहाँ पे आपको दिखेगा सिंबल, ये वाला टेम्परेचर जो है टेम्परेचर ऑप्शन, यहाँ पे आपको एक सिंबल दिखेगा, देख लीजिए, ये देखिए ये नॉर्मल टेम्परेचर है, ये 25 डिग्री अपने एसी का टेम्परेचर हमने जो सेट किया है। और नेक्स्ट आएगा इसके अंदर जो दिख रहा है, तो ये इसका मतलब है घर के अंदर का टेम्परेचर, घर के अंदर कितना टेम्परेचर है, उतना परफेक्ट नहीं दिखाएगा लेकिन थोड़ा बहुत आपको मिलेगा। और नेक्स्ट जो है घर के बाहर का टेम्परेचर, घर के बाहर का टेम्परेचर कितना है, घर के एसी का टेम्परेचर कितना है और घर के अंदर का टेम्परेचर कितना है, ये तीन चीज़ें देखने के लिए ये काम पे आएगा, लेकिन इसका एक्यूरेसी उतना सही नहीं है। और ये वाला SLEEP MODE है, SLEEP MODE से ज़्यादा कुछ काम का चीज़ नहीं है, लेकिन सिर्फ SLEEP MODE है। और यहाँ पे लाइट जो है, यहाँ पे लाइट का ऑप्शन जा रहा है ना, तो ये एसी में जो लाइट है वो ऑन ऑफ हो जाएगा। ये, ये वाला टाइमर ऑप्शन अभी देखते हैं। तो TIMER ON टाइमर या ऑफ टाइमर सेट करने से पहले हम लोगों को यह क्लॉक का करंट टाइम सेट करना चाहिए। यहाँ पे नाइन फोर्टीन जो टाइम दिख रहा है, ये क्लॉक वाला ऑप्शन क्लॉक के बटन पे दबा के सबसे पहला हम नाइन फिफ्टीन या नाइन फोर्टीन जो कुछ भी करंट टाइम चलता है इसको सेट करना चाहिए। ये ट्वेंटी फोर आवर्स टाइम चलेगा इस पे। सो नाइन फोर्टीन का मतलब है सुबह नौ बज के चौदह मिनट हो रहा है, तो ये नाइन फोर्टीन टाइम सेट हो गया यहाँ पे। उसके बाद ऑन टाइमर या ऑफ टाइमर सेट करना चाहिए। अभी देख लीजिए, मैं ऑन, ऑन टाइमर बताऊंगा मैं आपको। पहले ऑन टाइमर पे क्लिक करते कि या ये आपको ये ऑन वाला ब्लिंक होगा और ये वाला चेंज होगा। नाइन फोर्टीन जो करंट टाइम चल रहा है, मैं नाइन सिक्सटीन का ऑन टाइम लगाऊंगा और ऑन टाइमर पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे छोटा ऑन बोल के एक ऑप्शन आ रहा है, इससे पहले ये वाला ऑप्शन नहीं रहता था। यहाँ पे ऑन के बाजू में ऑफ वाला भी ऑप्शन रहेगा। अभी मैं ऑफ का ऑफ टाइमर सेट करता हूँ तो ये वाला ऑप्शन आपको दिखेगा। देख लीजिए, ऑफ टाइमर पे क्लिक किया, नाइन सेवनटीन को मैं ऑफ टाइमर लगा दिया और ये यहाँ पे ऑन और ऑफ दो दिख रहा है। अगर ऑन टाइमर या ऑफ टाइमर को ऑफ करना है, सिर्फ इसके ऊपर दबाना, ऑफ चले गया, ऑन के ऊपर दबाना, ऑन चले गया, तो ये टाइमर ऑफ हो गया है।
ठीक है, तो ये नेक्स्ट ऑप्शन जो है लाइट, एसी में जो लाइट जो रहता है रात पे थोड़े लोगों को डिस्टर्बेंस हो जाएगा, वो लाइट आंखों के नज़र पे आ जाएगा, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर सकते हैं, तो उसके वजह से ये वाला लाइट हटाने का, लाइट ऑफ करने का ऑप्शन दिया है।
चलिए फ्रेंड्स, ये रहा Voltas AC Remote Control के सारे ऑप्शंस और सेटिंग्स। मैंने और दो वीडियो बनाए हैं, उसमें से एक जो है ऑन टाइमर और ऑफ टाइमर का इन डेप्थ वीडियो है और दूसरा जो वेरी इंपॉर्टेंट है वो हिडन ऑप्शन है इस रिमोट का, वो चाइल्ड लॉक। चाइल्ड लॉक कैसे ऑन करना, कैसे ऑफ करना, वो दूसरा वीडियो बनाया है। ये दो वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, प्लीज़ वो वीडियोस भी आप देख लीजिए। Thank you very much, thanks a lot, please support me and like me.